नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल B.Ed Exam पे, जहां हम लोग करते हैं बातें प्रीवियस ईयर पेपर्स की और साथ ही साथ देखते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके एग्जामिनेशन की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। साथ ही साथ हम यहां पर वैसे प्रश्नों और वैसे छोटे-छोटे क्वेश्चन के ऊपर भी डिस्कशन कर रहे हैं और आगे भी करेंगे, जो कि आपके सी टेट और यूपी टेट की परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण, क्योंकि जब मैं आपको वीडियो डालूंगा उसके साथ में मैं बताऊंगा कि सी टेट और यूपी टेट में ये प्रश्न भी आते हैं। मगर अभी आने वाले कुछ महीनों तक मैं आपको आपकी आने वाली जो B.Ed Exam की जो पेपर्स हैं उससे संबंधित सारे कंटेंट अभी पोस्ट कर रहा हूं, तो आप बिल्कुल भी इसको मिस ना करें। और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें, ताकि आगे आने वाली वो इंपॉर्टेंट वीडियोस या वो महत्वपूर्ण चीज़ें आपको कभी मिस ना हो। तो दोस्तों चलिए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वृद्धि एवं विकास में शिक्षक की भूमिका। तो प्रश्न जो आपके प्रश्न पत्र में दिया हुआ है वो इसी प्रकार से है कि वृद्धि एवं विकास में शिक्षक की क्या भूमिका है। तो दोस्तों देखिए, अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखा है और हम उसको उस हिसाब से पढ़ते हुए चलते हैं कि प्रशिक्षण के स्तर पर ही अध्यापक को शारीरिक विकास के विभिन्न आयामों, मुद्दों, कारकों, विशेषताओं का ज्ञान दिया जाना चाहिए। अर्थात जिस प्रकार से शिक्षक, जैसे कि आप और हम या जो भी लोग अभी शिक्षक प्राप्त, मतलब जो बीएड का परीक्षा दे रहे हैं, यानी कि बीएड की जो एक कार्यक्रम है उसको कर रहे हैं, तो प्रशिक्षण ले रहे हैं एक शिक्षक बनने का। इसी दौरान में आपको प्रशिक्षण के दौरान में ही आ, आपको अध्यापक बनने से पूर्व ही इन बातों का ज्ञान हो जाना चाहिए कि एक बच्चे के शारीरिक विकास का उसके सामाजिक, संवेगात्मक और अन्य कारकों पे किस प्रकार का प्रभाव पड़ता है। आपको स्पष्ट होना चाहिए, एक अध्यापक को स्पष्ट होना चाहिए कि शारीरिक विकास ही जो है संवेगात्मक विकास, मानसिक विकास और गतिक विकास का आधार होता है। शारीरिक विकास से परिचित अध्यापक प्रत्यक्ष और परोक्ष दोनों रूपों में बालक के शारीरिक विकास और शिक्षा के लक्ष्य को प्राप्त करने में अहम भूमिका निभा सकता है या अपनी भूमिका को सफलतापूर्वक निर्वाह कर सकता है। क्योंकि जब बच्चे के बारे में उसको पता होगा, शारीरिक विकास के आयामों का उसको पता होगा कि वो कौन से कारक है जिससे प्रभावित होते हैं शरीर का विकास और मानसिक और बौद्धिक विकास, तो शिक्षक उन चीज़ों के प्रति सचेत होगा और उनके ऊपर उनको कार्य करेगा। तो आइए देखते हैं वो कौन सी महत्वपूर्ण बात है जिसको शिक्षक को ध्यान देना चाहिए, जो कि बच्चे के शारीरिक विकास और साथ ही साथ उसके बौद्धिक विकास में भी महत्वपूर्ण होता है। तो पहला है पॉइंट जो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं वो है कि बालक का ध्यान रखें। अध्यापक को चाहिए कि कक्षा तथा विद्यालय में ऐसे कारकों को नियंत्रित करे जो विद्यार्थी के शारीरिक स्वास्थ्य पर कुप्रभाव डालते हैं, अर्थात नशा करना, गंदी आदतों का, गलत संगतों में रहना या फिर गलत भाषा का प्रयोग करना या किसी प्रकार की गलत धारणा। अगर इस प्रकार की किसी भी चीज़ का अगर एक शिक्षक को पता चलता है कि बालकों के मध्य ऐसा कुछ चल रहा है या बालकों का ऐसी चीज़ों के साथ में संपर्क है, तो शिक्षक को ऐसे बालकों का ध्यान रखकर उनको स्नेहपूर्ण तरीके से समझाना चाहिए कि इस जो ये चीज़ें हैं उनका उनके स्वास्थ्य पे, उनके आने वाले भविष्य पे, उनके व्यक्तित्व पे क्या बुरा प्रभाव पड़ेगा और इस तरह से उन सारी चीज़ों से उनको दूर करने का प्रयास करते हुए दूर करना चाहिए। दूसरा जो पॉइंट है यहाँ पे कि सामाजिक सांस्कृतिक परिस्थितियों में समंजन, यानी कि बच्चे जो कि विभिन्न अलग-अलग परिस्थितियों से, विभिन्न भाषाओं से और सांस्कृतिक परिवेश से संबंध रखते हैं, जब वो विद्यालय आते हैं तो ये सारी मान्यताएँ, रीति रिवाज, बोलचाल का तरीका, ये सारा कुछ अपने साथ विद्यालय में भी लाते हैं। तो अध्यापक का कार्य है कि वह बालक में उन कौशलों का विकास करे जिससे वह अपनी सामाजिक सांस्कृतिक परिस्थितियों में सामंजन कर सके। अर्थात कि जब बालक विद्यालय में आ जाता है तो वो अन्य बालक जो कि उससे भिन्न भाषा, भिन्न सामाजिक परिवेश या भिन्न रहन सहन के वातावरण से आते हैं, तो शिक्षक उन बच्चों को अपने संस्कृति, अपने रहन सहन, अपनी भाषा के साथ साथ दूसरी भाषाओं का सम्मान करना सिखाता है, साथ ही साथ उनके साथ सामंजस्य बैठाकर शिक्षा ग्रहण करने की प्रक्रिया को सुचारू रंग से चलाता है। बच्चे को भी इस कार्य में दक्ष करता है, प्रशिक्षण देता है कि एक समाज में समाज के लोगों के साथ किस प्रकार से मेल जोल करके कार्य को निर्वाह किया जाता है। अगला प्रश्न है उत्कृष्ट एवं प्रतिभा प्रभावशाली साधनों का प्रयोग। तो एक शिक्षक को अध्ययन के नियमों की जानकारी बालक को अवश्य देनी चाहिए। अध्ययन की उत्तम आदतें बालक के शारीरिक विकास में सहयोग आ, होती हैं, सहयोगी होती हैं, सहयोग करती हैं। अर्थात अगर शिक्षक को पता है कि अध्ययन करने के वो कौन से सबसे शुद्ध और अच्छे तरीके हैं जो कि उसको बच्चों को बताना चाहिए, तो फिर उससे बच्चों का जो सीखने का तरीका और शारीरिक विकास जो होता है वो भी प्रभावित होता है और वो अच्छे तरीके से होता है। तो एक अध्यापक को, एक शिक्षक को प्रशिक्षण के दौरान में अच्छी और प्रभावशाली जो साधन होते हैं शिक्षण के, उनका ही प्रयोग करना चाहिए। अगला प्रश्न आ, मतलब पॉइंट है खेल और व्यायाम।
तो शिक्षक को खेल और व्यायाम के प्रति विद्यार्थियों की रुचि और उत्साह जगाने का कार्य करना चाहिए, क्योंकि खेलने कूदने से शारीरिक व्यायाम होता है और शारीरिक व्यायाम से शरीर स्वस्थ होता है। और आपको पता है कि शारीरिक स्वास्थ्य और शारीरिक विकास का बौद्धिक और संवेगात्मक विकास पे सीधा-सीधा प्रभाव पड़ता है। तो अध्यापक को इन बातों का ध्यान रखना चाहिए कि बच्चे स्वस्थ रहें और उसके लिए जो आवश्यक खेल कूद या वाद विवाद या जिस जो भी कार्यक्रम जिससे उनकी शारीरिक जो कार्यशैली है वो बनी रहे, वो शरीर स्वस्थ रहे, ऐसा कार्यों में बच्चों को लीन करना चाहिए समय समय पर। अभिभावक से चर्चा यानी कि माता-पिता से संपर्क कर बालक की नियमित दिनचर्या, निद्रा व विश्राम, प्रेम व सुरक्षा आदि के बारे में निर्देशित करना चाहिए। मतलब विद्यालय में जब बच्चा ज़्यादा समय तक विद्यालय में अपने अध्यापक के साथ रहता, अपने मित्रों के साथ रहता है, तो एक अध्यापक, एक गुरुजन अपने छात्र के बारे में, उसके व्यवहारों के बारे में काफ़ी परिचित हो जाते हैं। तो उनका कर्तव्य बनता है कि वो उनके बच्चों के अभिभावकों से उनके दिनचर्या के शैली के बारे में, उसके रहन सहन, उसके कार्य करने की चीज़ों के बारे में चर्चा करें। इससे बालक के शारीरिक विकास और स्वास्थ्य के प्रति अध्यापक अपनी परोक्ष भूमिका निभा सकता है। अर्थात इस प्रकार से भी माता-पिता को सचेत करके बच्चे के बारे में बताकर बच्चे के शारीरिक विकास में शिक्षक योगदान कर सकता है। क्योंकि अगर बच्चे के अंदर किसी प्रकार की त्रुटि, किसी प्रकार की समस्या देखने को मिलती है और वो माता-पिता को बताया जाए समय से, तो माता-पिता भी उसके प्रति, बच्चे के उस उस कमी के प्रति, उस बीमारी के प्रति अपना ध्यान देते हैं और उचित उपाय, उचित इलाज के माध्यम से उस शारीरिक समस्या का निदान समय से रहते हुए कर दिया जाता है, जो कि आगे चल के एक बड़ी समस्या बन सकती है। आगे है समय सारणी का निर्माण। अध्यापक को समय सारणी का निर्माण करना चाहिए। सब शिक्षण विधियों का चयन, कक्षा के अंदर तथा बाहर के विविध क्रियाकलापों का आयोजन, गृह कार्य प्रदान करना आदि शारीरिक विकास की अवस्थाओं के अनुरूप करना चाहिए। मतलब कि अगर एक टाइम टेबल बनाया जा रहा है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए कि अपने बच्चों के कार्य करने के लिए एक समय सारणी, एक एक टाइम टेबल का निर्माण करना चाहिए, जिससे कि बच्चे को उसकी आवश्यकता और उसकी क्षमताओं के अनुरूप शिक्षण दिया जा सके। यहाँ पे ये भी ध्यान रखना है कि शिक्षण का मतलब सिर्फ विद्यालय के अंदर नहीं, या सीखने की चीज़ें सिर्फ विद्यालय के अंदर की बात नहीं हो रही है, ऐसी वो सारी चीज़ें या विविध क्रियाकलाप जो कि कक्षा में और कक्षा के बाहर होती हैं, वो या फिर जो गृह कार्य कार्य करने को बच्चों को मिलता है, वो सारे बच्चों की जो बौद्धिक स्तर या शारीरिक क्षमता होती है उसके अनुरूप ही होना चाहिए।
और अगला पॉइंट है तनाव मुक्त वातावरण। तो अध्यापक को व्यायाम, योग जैसे कार्यक्रमों को गंभीरतापूर्वक आयोजित करना चाहिए। अक्सर पाया जाता है कि इस प्रकार के कार्यक्रमों को अध्यापक हल्के फुल्के ढंग से संपादित करने का प्रयास करते हैं। बिल्कुल सही बात है यहाँ पे दोस्तों कि तनाव मुक्त वातावरण। देखिए कई बार ये सारी चीज़ें जो होती हैं जैसे कि सांस्कृतिक कार्यक्रम, वाद विवाद प्रतियोगिता, इस तरह की जो भी चीज़ें होती हैं जिनको कि हम लोग बोलते हैं पाठ्य सहगामी कार्यक्रम, शिक्षक या शिक्षक विद्यालय संस्था जो होती है वो एक एक फॉर्मेलिटी के रूप में, एक आ, मतलब क्या कहें उसको, एक कार्यक्रम के रूप में जो कि उनको करना है इस तरह से लेकर उसको करती हैं, जिससे होता क्या है कि आ, बच्चे जो है उसका जो सही उपयोग है या बच्चों तक उसका जो सही प्रभाव है वो नहीं पड़ पाता। अगर शिक्षक, जैसे अभी यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि योग या वाद विवाद या किसी पाठ्य सहगामी क्रियाकलापों को अगर अनमान्य ढंग से या बिना अनुशासन के या बिना किसी क्रियाशीलता के साथ करवाते हैं तो उसका जो अपेक्षित जो प्रभाव बच्चे को होना चाहिए, जो बच्चे को लाभ मिलना चाहिए, वो नहीं मिल पाता है। अतः एक फ्री और एक मुक्त वातावरण में साथ ही साथ एक अनुशासित वातावरण का निर्माण करके ऐसे कार्यक्रमों का आयोजन होना चाहिए और ऐसे कार्यक्रमों का संचालन भी होना चाहिए। मनोरंजन के साधन, बालक के शरीर विकास में, शारीरिक विकास में रुचियाँ, आदतों, आकांक्षाओं आदि की संतुष्टि का विशेष महत्व होता है। अध्यापक को ध्यान रखना चाहिए कि उसके द्वारा चयनित या नियोजित क्रियाओं से बालकों की रुचि, आदतों और आकांक्षाओं आदि को संतुष्टि प्राप्त हो सके। अर्थात कि बालकों के शारीरिक विकास में उनकी रुचियों, आदतों का, आकांक्षाओं का फर्क पड़ता है। मतलब कि बच्चे वैसे कार्यों को करना पसंद करते हैं जिनमें उनको आनंद आता है या उनमें उनको रुचि होती है। तो शिक्षक को उनको ऐसे कार्य देने का प्रयास करना चाहिए या शिक्षक को प्रशिक्षण के दौरान या कोई खेल कूद का चुनाव करते वक्त या कोई कार्यक्रम या कुछ चीज़ें निर्धारित करते वक्त बच्चों की उस मानसिक इच्छा, उस मानसिक दशा या बच्चों के रुचियों का बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए ताकि बच्चे उसमें बढ़ चढ़ कर भाग लें। और जब बढ़ चढ़ कर भाग लेंगे तो जो उनके सीखने की गति है और जो सीखने का उद्देश्य है वो काफ़ी हद तक प्राप्त हो सकता है और हमको अपेक्षित जो उसके अ, अ, जो परिणाम है वो देखने को मिलेंगे। इसके अलावा ध्यानपूर्वक दंड देना, बच्चों को अनुशासन सिखाना, बच्चों को बच्चों के अंदर जो कुछ गलतियाँ हैं उसको दूर करने के लिए कई बार शिक्षक और माता-पिता भी दंड का सहारा लेते हैं, परंतु इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए कि दंड देने का तरीका, दंड देने का माध्यम और दंड के साधन, ये सारी चीज़ें बच्चे को सिखाने के प्रक्रिया में इस प्रकार हो कि उससे बच्चे के ऊपर कोई दुष्प्रभाव ना पड़े।
उसको कोई शारीरिक हानि ना हो। बच्चे के बौद्धिक विकास और उसके मनोवैज्ञानिक जो स्थिति होती है, चेतन मन, उस पर कोई उसका दुष्प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए, वो आंशिक होना चाहिए। दंड इस तरह का हो जिससे कि बच्चे में।